नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र। डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, इलेक्ट्रिशियन थ्योरी की सीरीज में हम पढ़ रहे हैं और आज का जो चैप्टर है जिसका नाम है प्रारंभिक विद्युत। दोस्तों, जिस प्रकार से नाम है उसी प्रकार से हम इसमें पढ़ने वाले हैं, यानी कि विद्युत का सर्वप्रथम प्रारंभ कैसे हुआ। विद्युत धारा जो है उसको जानने के लिए हमारे को पदार्थ की जो है वो बहुत सी संरचनाएं जाननी होगी कि पदार्थ जो हैं वो ठोस कौन से होते हैं, द्रव कौन से होते हैं, गैस कौन से होते हैं। इसके अलावा जो है उसकी और भी अवस्थाएं हैं जिनके अंदर अपन पढ़ते हैं कि प्लाज्मा जो है वो कौन सी अवस्था है, या फिर जो है बोस आइंस्टाइन कंडक्ट जो है वो कौन सी अवस्था है। तो इन्हीं सब के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं। साथ ही इसके अंदर और भी बहुत सारे जो है वो टॉपिक होंगे अपने, तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पदार्थ से स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों। पदार्थ, पदार्थ के लिए हम सब जानते हैं कि हम पढ़ते हैं कि जो स्थान घेरते हैं वह जिनका कुछ भार होता है वे पदार्थ कहलाते हैं। दोस्तों, मान लो आपके पास में कोई वस्तु है, ये वस्तु कोई ना कोई स्थान जरूर घेरेगी। जैसे मैं बात करूं कि ये अपने पास में अपना मार्कर है, ये मार्कर जो होगा वो इस वायुमंडल में कोई ना कोई अपनी जो है वो जगह जरूर घेर रखा है। साथ ही इसका जो है वो भार जरूर होता है। दोस्तों, कई स्टूडेंट जो है वो भार में भार में और द्रव्यमान में भी कंफ्यूज रहते हैं। यहाँ भार से मत, मतलब जो है वो है वजन से, और द्रव्यमान जो है वो है मात्रा।
दोस्तों, आप सबने पढ़ा होगा कि भार जो होता है वो प्रत्येक स्थान पर बदल सकता है। भार जो है वो आप आप सबको पता होना चाहिए कि मोस इंटू ए यानी कि गुरुत्वीय त्वरण जो है उसके बराबर होता है। जो वेट होगा वो मोस यानी कि द्रव्यमान गुणा ग्रेविटी, उन दोनों के गुणनफल के बराबर होगा। और आप सबको ये पता हो कि ग्रेविटी जो है वो प्रत्येक स्थान पे बदल सकती है। जैसे मैं यहाँ धरातल की बात करूँ तो यहाँ पर कुछ ग्रेविटी अलग होगी। यदि मैं कुएँ के अंदर ले जा करके यदि किसी चीज़ को तोलता हूँ तो वहाँ ग्रेविटी कुछ अलग होगी। यदि मैं चंद्रमा पे लेके जाऊँगा आसमान की ओर तो जाहिर सी बात है वहाँ ग्रेविटी कुछ अलग होगी। तो ग्रेविटी जो चेंज होगी, मोस भले ही आपका फिक्स है, यहाँ आप देख सकते हैं कि द्रव्यमान जो फिक्स है आपका, लेकिन ग्रेविटी चेंज होने से गुणनफल जो आएगा वो बदल बदल करके हमारे पास में आएगा। तो हम कह सकते हैं कि भार जो है वो प्रत्येक स्थान पे बदल सकता है। जबकि यहाँ बात करूँ मैं द्रव्यमान की, तो द्रव्यमान जो है उस पदार्थ की मात्रा से है। ये पेन जो है इसको कुएँ में या धरातल पर या चंद्रमा पर ले जाने में इसके भार में, वजन में जरूर कमी आ सकती है या ज़्यादा हो सकता है, लेकिन लेकिन इसमें जो मात्रा लगी हुई है पदार्थ की वो हर स्थान पे उतनी ही रहने वाली है, यानी मात्रा जो है वो बदलती नहीं है। मात्रा हमेशा क्या रहती है, फिक्स रहती है, नियत रहती है। तो सबसे पहले तो हमारे को इस परिभाषा को भी समझने से पहले ये समझना चाहिए कि भार में यानी वजन में और द्रव्यमान यानी मात्रा में दोनों में फ़र्क होता है। भार जो है वो प्रत्येक स्थान पर बदल जाता है, जबकि द्रव्यमान जो है वो प्रत्येक स्थान पर नियत रहता है, फिक्स रहता है। आगे हम बात करते हैं दोस्तों कि यहाँ लिखा गया है कि जो स्थान घेरते हैं और जिनका कुछ ना कुछ भार होता है वे क्या कहलाएंगे, पदार्थ। तो आप सबको पता होना चाहिए कि पृथ्वी जो है या अपने धरातल के ऊपर जितनी भी सब चीज़ें होती है, चाहे वो कोई सी भी अवस्था में हो, चाहे वो ठोस हो, चाहे द्रव हो, चाहे गैस हो, सबके अंदर जो है वो कुछ ना कुछ भार होता है और सब जो है वो कुछ ना कुछ स्थान भी घेरती है। तो इसलिए मैं कह सकता हूँ कि आपका जो पदार्थ है वो तीन मुख्य अवस्थाओं में आप देखते हो उसको, तीन अवस्थाओं में मुख्य रूप की तीन अवस्थाएं हैं। वैसे तो इसकी पांच सात अवस्थाएं हैं, लेकिन जो मुख्य अवस्थाएं जिनके ऊपर जो है हमारे को अध्ययन हो चुका है वो तीन अवस्थाएं हैं। एक है आपकी ठोस, दूसरी जो है आपकी द्रव, तीसरी है आपकी गैस। ठोस यानी सॉलिड, द्रव यानी लिक्विड और तीसरा जो है वो गैस है।
तो यहाँ पर मैंने उदाहरण दिया आपको कि कोई वस्तु है और वो वस्तु जो हो वो स्थान घेरेगी और उसका कुछ ना कुछ भार होगा। इसका मतलब वो वस्तु जो है वो क्या है, पदार्थ है, क्योंकि प्रत्येक पदार्थ जो होगा वो स्थान घेरेगा और उसका कुछ ना कुछ भार होगा। आगे हम बात करते हैं दोस्तों इसी में ही कि तीन मुख्य अवस्थाएँ जो हैं, ठोस, द्रव, गैस, इनको कैसे याद रखें। यहाँ आप सबसे पहले ठोस, द्रव और गैस, यहाँ लिख देता हूं मैं भार, यहाँ लिख देता हूं मैं आयतन और यहाँ लिख देता हूं मैं आकार। भार, आयतन और आकार। और यहाँ दोस्तों मैं लिखता हूं निश्चित और अनिश्चित। निश्चित के लिए जो है वो राइट का चिन्ह बना लेता हूं और अनिश्चित जो है उसके लिए मैं क्रॉस का चिन्ह बना लेता हूं। दोस्तों बहुत ही सिंपल है, इनकी परिभाषाओं को याद रखना। यहाँ आपने जो निश्चित और अनिश्चित के जो चिन्ह बनाए हैं वो मैं यहाँ बनाता हूं। दोस्तों आप सबको ये परिभाषाएं समझ में आ रही होगी, क्योंकि ठोस वे होते हैं जिनका भार भी निश्चित हो, आयतन भी निश्चित हो और आकार भी निश्चित हो। ऐसे ही मैं बात करूं द्रव की, तो द्रव में भार निश्चित होगा, आयतन निश्चित होगा, आकार अनिश्चित होगा। ऐसे ही यहाँ पर बात की गई है गैस के लिए, तो यहाँ भार निश्चित है लेकिन आयतन और आकार दोनों अनिश्चित हैं। दोस्तों इनको थोड़ा और डिटेल से हम जानने की कोशिश करते हैं। ठोस के लिए हम कह सकते हैं, ठोस के लिए हम कहेंगे भार, आयतन व आकार तीनों निश्चित हों, निश्चित हों तो वे पदार्थ ठोस कहलाते हैं। यहाँ आप उदाहरण भी ले सकते हैं, जैसे पत्थर, कोयला, कोई धातु का टुकड़ा। आदि। दोस्तों, हम जानते हैं यहाँ पर कि पत्थर, कोयला और धातु का कोई भी टुकड़ा जो है वो सब के सब जो है वो क्या है, ठोस। एक बार एक क्वेश्चन में आया कि निम्न में से ठोस हैं और ऑप्शन के अंदर जो है वो पूछा गया था, तो ऑप्शन में एक कॉटन दे रखा था, रुई दे रखा था। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि ठोस का मतलब यही नहीं होता है कि जिससे अपना सिर फूटे वही ठोस में आते हैं। ठोस का मतलब यहाँ पर उसकी अवस्था से है और आपका जो कॉटन होगा, जो रुई होगी, वो भी क्या होगा, ठोस होगा। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है। आगे फिर हम बात करते हैं दूसरी परिभाषा की, द्रव जिसका भार निश्चित हो, भार व आयतन निश्चित परंतु आकार अनिश्चित हो तो ऐसे पदार्थ द्रव कहलाते हैं। दोस्तों यहाँ पर एक बात आपको और सीखनी है। बहुत से स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे कि आयतन जो है वो कैसे निश्चित हो गया। यहाँ उदाहरण समझिए आप, मान लो किसी भगोने में जो है वो इतना पानी भरा हुआ है, इसी पानी को मैं यदि कोई दूसरे बर्तन में जिसकी शेप कुछ इस प्रकार की है, गिलास नुमा शेप है उसकी, उसमें भर देता हूँ, उसी पानी को भरूंगा मैं, जाहिर सी बात है वो ऊंचाई तक भरा जाएगा।
दोस्तों, आप सबको पता है कि आयतन का मतलब क्या होता है। आयतन में लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, यानी कि तीनों का गुणनफल जो है वो क्या है, यहाँ आयतन है। तो आप इस बात को समझें कि पहले जो है यहाँ पर ऊंचाई कम थी, चौड़ाई ज़्यादा थी, और अब जो है वो चौड़ाई जो है वो कम हो गई है, लेकिन ऊंचाई जो है वो बढ़ गई है। लेकिन तीनों का जो गुणनफल आएगा वो तो क्या आना है, सेम ही आना है। तो मैं कह सकता हूं कि आयतन जो होता है वो क्या होता है, निश्चित होता है। तो आपने पढ़ा कि भार और आयतन दोनों निश्चित होते हैं, परंतु आकार अनिश्चित होता है। दोस्तों, आकार के लिए कहा जाता है कि द्रव को जिस पात्र में भरा जाता है उसी का ही आकार ग्रहण कर लेता है। यदि आप गिलास में भरते हो तो गिलास जैसा आकार ग्रहण कर लेगा, किसी सिलेंडर में भरोगे तो सिलेंडर जैसा आकार ग्रहण कर लेगा। तो जाहिर सी बात है जिसमें भरोगे आप उसी का ही आकार ग्रहण कर लेगा। आगे फिर हम बात कर रहे हैं गैस की। गैस में हम पढ़ते हैं कि जिसका भार निश्चित हो परंतु आयतन व आकार अनिश्चित हो, अनिश्चित हो तो ऐसे पदार्थ गैस कहलाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर जो सीखने वाली बात एक है वो ये है कि बहुत से स्टूडेंट जो होते हैं वो ये कहते हैं कि गैस जो है उसमें तो भार होता ही नहीं है। लेकिन आप सबको पता होना चाहिए कि अपन ने तीसरी चौथी क्लास में एक प्रैक्टिकल किया था जिसमें एक तराजू जो है उसको इस प्रकार से लगाया गया था और उस तराजू जो है उसके एक साइड में एक गुब्बारा लगाया गया जिसमें हवा ज़्यादा भरी हुई थी और दूसरी साइड जो है उसमें गुब्बारा लगाया गया जिसमें हवा वायु जो थी, वायु जो है वो कम है इधर, और इधर जो है वो अधिक वायु है।
तो ज़ाहिर सी बात है, जिधर अधिक होगी उधर क्या होगा, झुक जाएगा। इसलिए मैं कह सकता हूँ कि गैस जो होता है उसमें भार होता है और निश्चित होता है। इसके अलावा आप हमेशा देखते ही हैं कि जब भी आपके कोई सिलेंडर आता है तो सिलेंडर आता है तो आपने देखा होगा उसके ऊपर लिखा हुआ होता है कि टंकी का वजन इतना होता है, इसके अलावा गैस जो है इसमें इतनी होती है। तो ज़ाहिर सी बात है गैस का भी क्या होगा, वजन होगा। वो एक अलग बात है कि उसमें कंप्रेसित करी हुई होती है, बाकी गैस का भी क्या होता है, वजन होता है, भार होता है जो निश्चित है। परंतु यहाँ पर बताया गया कि आयतन और आकार दोनों क्या है, अनिश्चित है। आप सबको पता हो कि आकार और आयतन जिस पात्र में भरा जाता है गैस, उसी का ही ग्रहण कर लिया जाता है, यानी उसी का ही आकार ग्रहण किया जाएगा और उसी का ही आयतन ग्रहण किया जाएगा। तो यहाँ अपन पढ़ रहे थे गैस के बारे में। दोस्तों पिछली स्लाइड में अपन ने पढ़ा, यहाँ पर पिछली स्लाइड में द्रव के बारे में पढ़ा, तो इसके अपन उदाहरण भी पढ़ लेते हैं। तो उदाहरण जो है आप कोई भी ले सकते हैं, तेल ले सकते हैं, पानी ले सकते हैं, दूध ले सकते हैं, ये सब क्या है, ये सब द्रव के उदाहरण है। और आगे जो अपन गैस पढ़ रहे हैं उस गैस के उदाहरणों के अंदर जो है आप कोई भी ले सकते हो, एलपीजी ले सकते हो, सीएनजी ले सकते हो, hydrogen, oxygen, helium, lithium, beryllium, boron, कुछ भी ले सकते हो। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर कोई भी गैस अपन काम में ले सकते हैं। आगे फिर हम बात करते हैं प्लाज्मा की। दोस्तों आप सबको पता हो कि पदार्थ की तीन मुख्य अवस्थाएँ जो थी वो थी ठोस, द्रव और गैस। पदार्थ की तीन मुख्य अवस्थाएँ कौन सी हैं? ठोस, द्रव और गैस, जिनके बारे में अपने को बहुत कुछ पता है। लेकिन कुछ ऐसी अवस्थाएँ भी हैं जिनके बारे में अभी रिसर्च चल ही रही है, उनके बारे में अभी अपने को बहुत कुछ जानकारी हासिल नहीं हो पाई है। तो उनमें से जो मुख्य है वो है पहली प्लाज्मा। दोस्तों आप सबको पता हो कि प्लाज्मा के बारे में जो है वो मेट्रो में क्वेश्चन आ चुका है और क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आया था कि पदार्थ की चौथी अवस्था का क्या नाम है, तो पदार्थ की चौथी अवस्था का नाम जो है वो है प्लाज्मा। तीन तो ठोस, द्रव, गैस हो ही गई, चौथी कौन सी है? प्लाज्मा। तो प्लाज्मा के बारे में आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए। पहली बात तो ये पता हो आप सबको कि विलियम क्रुक्स वैज्ञानिक है एक, उन्होंने क्रुक्स नली में इसकी खोज करी और वो भी कैसे? चमकीले पदार्थ के रूप में।
चमकीले पदार्थ के रूप में। यानी दोस्तों पहले प्लाज्मा जो है उसको चमकीले पदार्थ के रूप में ही जाना जाता था, लेकिन उसके बाद में जो है वैज्ञानिक इरविंग आए और वैज्ञानिक इरविंग जो है उन्होंने प्लाज्मा जो है उसकी क्रिस्टलीय संरचना जो है उसकी खोज करी और इसको प्लाज्मा नाम दिया। इतनी ही जानकारी अपने लिए पर्याप्त है। आगे फिर हम बात करते हैं बोस आइंस्टाइन कंडक्ट की, जिसको आप शॉर्ट में जो है वो बीईसी भी कह सकते हैं। ये पदार्थ की पांचवी अवस्था है। इसके बारे में जो है अभी बहुत सारी जानकारियां खोजना बाकी है, लेकिन अपने को इतना ध्यान होना चाहिए कि पदार्थ की जो पांचवी अवस्था है वो कौन सी है, तो आप सबको पता हो बोस आइंस्टाइन कंडक्ट। आगे फिर हम बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है वो अपने को पीरियोडिक टेबल दे रखी है, आवर्त सारणी दे रखी है। यहाँ आवर्त सारणी क्यों समझाई जा रही है आपको? क्योंकि अभी इस लेसन में अपन तत्व, यौगिक और मिश्रण के बारे में जानने वाले हैं। आप सबको पता होना चाहिए कि ये पीरियोडिक सारणी जो है उसमें 18 जो है एक से स्टार्ट हो रहा है, 1 2 3 4 5, इस प्रकार 18 जो है ये तो कहलाते हैं वर्ग। और यहाँ आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 और 7, ये कहलाते हैं इसके आवर्त। दोस्तों अपने को यहाँ पर कोई किसी प्रकार का ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आता है कि आवर्त सारणी अपने को याद ही करनी पड़े, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे तत्व हैं जिनके अपने को परमाणु क्रमांक वगैरह अपने को ध्यान होना चाहिए। तो यहाँ आप याद कर सकते हो, हाइड्रोजन से लेकर के आप याद कर सकते हो, hydrogen, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium. तो जाहिर सी बात है आप, आपकी इच्छा है आप याद करो तो, बाकी तो अपने कोई क्वेश्चन तो आने वाला नहीं है किसी प्रकार से। लेकिन ये है कि पदार्थों का परमाणु क्रमांक अपने को ध्यान होता है तो कई बार ये जानने में आसानी होती है कि ये पदार्थ जो है वो चालक है, अचालक है, अर्धचालक है। आगे फिर हम बात करते हैं कि इस आवर्त सारणी के अंदर भी जो है वो अलग-अलग कंपोनेंट बने हुए, अलग-अलग भाग बने हुए होते हैं, अलग-अलग भाग बने हुए होते हैं। एक साइड जो होगा वो गैस के बारे में है, एक साइड ठोस है, एक साइड द्रव है। और आप सबको ये पता हो कि इस आवर्त सारणी के अंदर टोटल जो है वो 118 ज्ञात तत्व हैं और इन 118 जो हैं उनके अंदर भी आपको ये पता हो वैज्ञानिक मेडलिफ के अनुसार जो थे वो कितने थे? 108 थे। 25 जो है इनके अंदर 25 यानी कि 118 जो है उसके अंदर से 25 जो होंगे वो कौन से होंगे? यानी 90 के लगभग जो है अपने 25 जो है यहाँ पर वो कौन से हैं? कृत्रिम प्रकार से। और बाकी जो शेष बच गए हैं वो कौन से बच गए आपके? जो प्राकृतिक रूप से प्राप्त हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, यहाँ ध्यान रखना है अपने को कि आवर्त सारणी जो है वो कुछ इस प्रकार से जो है वो डिजाइन की गई है। आपको ये भी पता हो कि अठारह सौ उनहत्तर में वैज्ञानिक मेडलिफ ने एक आवर्त नियम प्रस्तुत किया था और उस आवर्त नियम प्रस्तुत किया, उसी का ही नतीजा है आवर्त सारणी। इस आवर्त सारणी में क्या करते हैं आप, परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम में तत्वों को उनके परमाणु क्रमांक, भार और प्रतीक के साथ में सारणी में सजाया जाता है। तो ये आपको पता हो इस आवर्त सारणी के बारे में। आगे फिर हम बात करते हैं। दोस्तों, ये आपको चित्र दिख रहा होगा, इस चित्र से हमारे बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो सही हो सकते हैं। कौन कौन से और कैसे, ध्यान दो। यहाँ पर ठोस लिखा हुआ है और यहाँ पर गैस लिखा हुआ है। आपके एग्जाम में प्रश्न आ सकता है कि ठोस का गैस में बदलना क्या कहलाता है, तो ऊर्ध्वपातन। इसी प्रकार से पूछा जा सकता है कि गैस का ठोस में बदलना क्या कहलाएगा, तो निक्षेपण। इसी प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये द्रव है, तो यहाँ द्रव से ठोस में बदलना जमना है, हिमांक है। और इसी प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी ठोस का द्रव में बदलना पिघलना कहलाता है। और यहाँ द्रव का गैस में बदलना, द्रव का गैस में बदलना वाष्पीकरण है और गैस का द्रव में बदलना संघनन है, जिसके बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। फिर बात करते हैं यहाँ गैस का प्लाज्मा में चेंज होना जो है वो आयनीकरण है और प्लाज्मा का गैस में बदलना जो है वो निरायनीकरण है। तो इस प्रकार से ये दोस्तों अपने पास में दो, दो चार, दो छः, दो आठ यानी कि आठ परसेंट तैयार होते हैं। तो आप इस चित्र को ध्यान से समझें और इन सबको याद करें। आगे फिर है तत्व के बारे में। तत्व दोस्तों, तत्वों के लिए सबसे पहले परिभाषा की हम बात करते हैं। एक ही प्रकार के, एक ही प्रकार के परमाणुओं से बना पदार्थ, एक ही प्रकार के परमाणुओं से बना पदार्थ तत्व कहलाता है। दोस्तों, हम ये जान ही चुके हैं कि तत्व जो है उनको आवर्त सारणी के अंदर हम दर्शाते हैं और आवर्त सारणी में इनको बढ़ते हुए क्रम में हम दर्शाते हैं। तत्वों की जो ज्ञात संख्या है, प्राकृतिक रूप से जो प्राप्त तत्व जो हैं उनको पहले दर्शाते हैं और बाद में जो है हम जो 25 बाद के जो हैं वो कौन से होते हैं, जो कृत्रिम रूप से हमारे को प्राप्त हुए हैं। आगे हम इसी के अंदर बात करते हैं कि यहाँ पर तत्व से मतलब और अच्छे से सीख सकते हैं। कैसे बताया गया, एक ही प्रकार के परमाणु, तो एक ही प्रकार से परमाणु से क्या मतलब है कि लोहे ही लोहे के परमाणु मान लो, लोहे ही लोहे के परमाणु जो है वो लोहा तत्व बनाएँगे, लोहा तत्व बनाएँगे। इसी प्रकार से कॉपर ही कॉपर के परमाणु जो होंगे वो कॉपर तत्व बनाएँगे। मतलब ये हुआ कि एक ही प्रकार के होने चाहिए उसके अंदर जितने परमाणु, और वो क्या करेंगे, तत्व बनाएँगे। तो यहाँ पर ये चीजें अपने को ध्यान रखनी है। ऐसे ही हम आगे बात करते हैं, यौगिक की बात करते हैं हम। तो यौगिक के लिए मैं परिभाषा लिख सकता हूं यहाँ पर, दो या दो से अधिक परमाणुओं के रासायनिक संयोग से बने पदार्थ यौगिक कहलाते हैं। दोस्तों, यौगिक को समझने के लिए जो है वो सबसे सरल अपने पास में उदाहरण जो है वो है जल का, क्योंकि जल जो है उसका अपने को वैज्ञानिक सूत्र भी पता है एच टू ओ। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो है वो दो अलग-अलग प्रकार के परमाणु है कि नहीं है। तो अलग-अलग प्रकार के परमाणु आपस में मिलकर के क्या बनते हैं, यौगिक। तो ये बात अपने को ध्यान रखनी थी यहाँ पर। दोस्तों यहाँ पर एक बात और ध्यान रखनी होगी आपको कि यौगिक जो होते हैं उनकी संख्या का अनुमान लगाना कठिन है। क्यों? क्योंकि आप एक बार सोच करके देखो, मैं जैसे हाइड्रोजन को हीलियम में मिला दूँ तो एक बन गया, लिथियम मिला दिया दो बन गया, ऐसे 118 में मिलाऊँगा, फिर हाइड्रोजन हीलियम दोनों को मिलाता जाऊँगा सब में। तो ऐसे करते करते बहुत सारे मेरे पास में क्या बन जाएँगे, यौगिक बन जाएँगे। तो आप इस चीज़ को समझो कि जो आपका कार्बन है उस कार्बन के ही दस हज़ार से ज़्यादा यौगिक है, तो इनकी संख्या अपने को वैसे भी याद नहीं रखनी है। और आपको बताया जा रहा है कि यौगिकों की संख्या का अनुमान लगाना क्या है, कठिन है। आगे फिर हम बात करते हैं मिश्रण की। मिश्रण क्या है? मिश्रण की परिभाषा में हम पढ़ेंगे दो या दो से अधिक पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में, एक निश्चित अनुपात में भौतिक रूप से मिला देने पर बना पदार्थ यौगिक मिश्रण कहलाता है, मिश्रण कहलाता है। दोस्तों यहाँ पर अपने ने सीखा कि दो या दो से अधिक पदार्थ, बिल्कुल दोस्तों पदार्थ यहाँ पर क्या ले रहे हैं अपन, अलग-अलग ले रहे हैं। तो अलग-अलग पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में अपने को मिलाना है। जैसे आप सबको पता होना चाहिए कि सोल्डर वायर जो होता है वो मिश्रण होता है टिन और शीशे का, फ्यूज वायर है वो भी टिन और शीशे का एक मिश्रण है। लेकिन आप सबको पता है कि एक में जो है वो तिरसठ सैंतीस है और एक में जो है चालीस और साठ अनुपात है। तो मतलब अनुपात अलग-अलग हुआ उनका, जबकि चीज़ें एक ही थी लेकिन फिर भी दो चीज़ बन गई। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर निश्चित अनुपात का होना जरूरी होता है। कोई भी मिश्रण होगा वो दो या दो से अधिक पदार्थों का होगा और उनको भौतिक रूप से उसमें विधि के द्वारा अपन मिलाते हैं। लेकिन बात यहाँ पर यह भी ध्यान रखनी है कि अनुपात का विशेष अपने को ध्यान रखना है। आपको यहाँ पर एक और चीज सीखने को मिल रही है दोस्तों कि यहाँ मिश्रण को दो प्रकार से अपन बांट सकते हैं। मिश्रण दो प्रकार के हो सकते हैं, एक समांगी होगा और एक विषमांगी होगा। यानी कि समांगी से मतलब है जिस जो आसानी से घुल सके, जैसे नमक और पानी को मिला दिया तो वो एक मिश्रण तैयार हो गया, लेकिन वो कैसा हुआ, समांगी मिश्रण। जबकि यहाँ पर मैं मिट्टी को और पानी को या तेल को और पानी को, तेल को आप चाहे चार घंटे पानी में मिला के हिला लो, दो पाँच मिनट छोड़ते हैं वापस अलग अलग हो जाएँगे। तो मतलब कि ये हुआ कि ये कैसे मिश्रण है, ये विषमांगी है। समझ में आ रही है बात? आगे फिर हम चर्चा करते हैं अणु की।
दोस्तों, आप सबको पता है कि अणु जो है वो पदार्थ का टुकड़ा करने पर बना है। आपके पास में कोई पदार्थ था, उसके आपने छोटे छोटे टुकड़े कर दिए और टुकड़े करने के बाद में जो है वो आपके पास में बहुत सारे टुकड़े जो बन गए हैं वो किसके रूप में बदल गए हैं, सबके सब टुकड़े जो है वो अणु हैं। लेकिन इन अणुओं की खास बात जो है वो क्या है, वो हमारे को इस परिभाषा में पता लगेगी दोस्तों। जैसे मैं अणु की परिभाषा की बात करूं, अणु की परिभाषा में हम पढ़ते हैं कि पदार्थ का पदार्थ का वह छोटे से छोटा कण, छोटे से छोटा कण जिसमें भौतिक व रासायनिक गुण विद्यमान हो। और स्वतंत्र अवस्था में विचरण नहीं कर पाता हो। बिल्कुल दोस्तों, यहां पर हमारे को ये चीज सीखनी है कि पदार्थ से छोटे से छोटा कण तो है, लेकिन उसके भौतिक गुण और रासायनिक गुण दोनों विद्यमान होनी चाहिए। दोस्तों, आप सबको पता होना चाहिए कि पदार्थ कोई भी होता है उसमें मुख्यतः तीन प्रकार के हम गुण पढ़ते हैं। पदार्थ पदार्थ के जो गुण हैं वो मुख्यतः अपन तीन प्रकार के हम पढ़ते हैं। पहला जो है वो यांत्रिक गुण, दूसरा जो है वो भौतिक गुण, तीसरा जो है वो रासायनिक गुण। पहले हम इनके बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों। यहां पर आप देख सकते हैं यांत्रिक गुण से क्या मतलब है। यांत्रिक गुण जो है उनसे मतलब है जैसे चुंबकीयता, गलनीयता, भंगुरता, चिमड़ापन, डक्टिलिटी यानी कि तन्यता, ये सारे जो गुण होंगे वो कैसे गुण होंगे, यांत्रिक गुण।
जबकि यहाँ मैं बात करूँ भौतिक गुणों की, तो भौतिक गुणों से मतलब है दोस्तों जिनको हम ज्ञानेंद्रियों से पता कर सकें। और ज्ञानेंद्रियाँ कौन है? नाक, आंख, कान, जीभ और त्वचा के द्वारा स्पर्श करके। तो ज़ाहिर सी बात है, मैं किसी चीज़ को देख करके कह देता हूँ कि ये प्लास्टिक है, मैं देख के कह देता हूँ कि ये लोहा है, या देख के कह देता हूँ कि ये सफ़ेद रंग की है या काले रंग की है या हरे रंग की है, तो इसका मतलब मेरे को ये क्या है, भौतिक गुणों का पता लग रहा है। यदि मैं किसी चीज़ को चख करके बता देता हूँ कि ये खट्टा है, मीठा है या तीखा है, तो ज़ाहिर सी बात है मेरे को उसके भौतिक गुणों का पता लग रहा है। यदि मैं कोई चीज़ को सुन करके उसकी आवाज़ से पता कर लेता हूँ तो मेरे को उसके भौतिक गुणों का पता लग रहा है। तो दोस्तों किसी चीज़ को मैं स्पर्श करके पता लगा देता हूँ कि ये कपड़ा है या लकड़ी है या पत्थर है, तो इसका मतलब ये भौतिक गुण है। तो ज्ञानेंद्रियों से हम किस ज्ञानेंद्रियों से जिन गुणों का पता करते हैं वो कौन से गुण होते हैं? भौतिक गुण होते हैं। ऐसे ही हम बात करें यहाँ पर रासायनिक गुणों की, तो रासायनिक गुणों को रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा हम समझ सकते हैं, या फिर आपस में पदार्थों को मिलाने पर जो रिएक्शन होता है, जो परिणाम होता है, उससे अपन समझ सकते हैं। आगे फिर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, बताया गया अपने को कि पदार्थ का वह छोटे से छोटा कण जिसमें भौतिक और रासायनिक गुण, तो यहाँ पर भौतिक गुण भी है और रासायनिक गुण दोनों विद्यमान है, तो इसका मतलब वो क्या होंगे? अणु होंगे। तो आपके पास में कोई पदार्थ था, उसके आपने छोटे छोटे टुकड़े कर दिए, तो प्रत्येक टुकड़ा जो है वो किसमें बदल गया है? अणु में बदल गया है। लेकिन शर्त यह है कि उसमें उसका भौतिक और रासायनिक गुण विद्यमान हो और स्वतंत्र अवस्था में वो अवस्थित भी रहे। यानी कि मैं मैं यदि किसी टुकड़े को इतना छोटा कर दिया कि वो दिखाई नहीं दे, तो दिखाई नहीं देगा, इसका मतलब मेरी ज्ञानेंद्रिय से दिख ही नहीं रहा है, इसका मतलब उसका भौतिक गुण समाप्त हो गया। तो इतना छोटा हो कि वो मेरे को दिखे, इतना छोटा हो कि उसको मैं जीभ के ऊपर रखूँ तो मेरे को उसको स्वाद का पता लगे, इतना छोटा हो कि उसकी मैं खुशबू लूँ तो मेरे को पता लगे। तो ज़ाहिर सी बात है ज्ञानेंद्रियों से मुझे पता लगना चाहिए। यदि ज्ञानेंद्रियों से पता नहीं लग रहा है, इसका मतलब उसके भौतिक गुण जो है वो समाप्त हो चुका है। और वो चीज अपन पढ़ रहे हैं यहाँ परमाणु में। यहाँ परमाणु के अंदर ध्यान दें, परमाणु के लिए भी यही परिभाषा होती है, ऐसी परिभाषा होती है कि पदार्थ का वह छोटे से छोटा कण, छोटा कण जिसमें केवल रासायनिक गुण विद्यमान हो, और स्वतंत्र अवस्था में, स्वतंत्र अवस्था में न रहता हो, स्वतंत्र अवस्था में न रहता हो। दोस्तों यहाँ पर सीख रहे हैं अपन कि पदार्थ का वह छोटे से छोटा कण ही है, लेकिन इसमें केवल रासायनिक गुण है, इसमें भौतिक गुण नहीं है। यानी ये इतना छोटा है कि इसको सूंघने से, स्पर्श करने से, देखने से किसी प्रकार से कोई पता नहीं लगता है, मतलब उसके भौतिक गुण जो है वो समाप्त हो चुके हैं, इसको सामान्य आंखों से अपन देख नहीं सकते। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर कि भौतिक गुण उसका समाप्त हो गया है, केवल कौन सा गुण है, रासायनिक गुण। और रासायनिक गुण जब आ जाते हैं उसमें केवल भौतिक गुण समाप्त हो जाते हैं, तो वो फिर स्वतंत्र अवस्था में अवस्थित भी नहीं रहता है, वो इधर उधर जो है वो वायुमंडल में ही गति करता रहता है, इतना छोटा कण हो जाता है। तो यहाँ पर अपने को यहाँ सीखना था कि परमाणु पदार्थ का वह छोटे से छोटा कण है जिसमें केवल रासायनिक गुण विद्यमान है और वो स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह पाता है। दोस्तों यहाँ पर आपको जो है वो एक चीज और सीखनी है। ये आपके पास में सबसे पहले पदार्थ था जिसके बारे में आपने पढ़ा था कि ये स्थान घेरता है, इसका कुछ ना कुछ भार होता है, उसी की आपने क्या कर दिए हैं, टुकड़े कर दिए हैं। और प्रत्येक टुकड़ा जो है वो क्या कहला रहा है, अणु। लेकिन इस अणु में क्या है, भौतिक और रासायनिक दोनों गुण विद्यमान है। फिर आपने इस अणु के भी टुकड़े कर दिए, बहुत छोटे टुकड़े हो गए, वो कहला रहे हैं आपके परमाणु। और परमाणु जो है उसमें केवल रासायनिक गुण है। तो यहां तक की बात अपने को समझनी है। आगे फिर हम परमाणु के बारे में और पढ़ते हैं कि परमाणु जो है वो भी क्या किसी और से मिलकर के बना हुआ है या इससे भी क्यों टुकड़े करे जा सकते हैं, तो वो पढ़ते हैं फिर हम आगे परमाणु संरचना में। दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये पता हो कि परमाणु की संरचना जो है वो सौर मंडल से मिलती जुलती है, सौर मंडल से मिलती जुलती है। कैसे? मान लो एक तरफ आपका परमाणु की संरचना बना रहे हैं, परमाणु की संरचना में यहाँ नाभिक है, नाभिक के चारों ओर दीर्घवर्ती कक्षाएं हैं।
और इन दीर्घवृत्तीय कक्षाओं के अंदर जो है इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। यहाँ नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन भी अवस्थित होते हैं। अब इधर बात करते हैं अपन कि इलेक्ट्रॉन जो है वो चक्रण और कक्षीय दो प्रकार की गति करते हैं। अब मैं सौरमंडल की बात करूं इधर, तो सौरमंडल में आप सबको पता हो कि सूर्य होता है, सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय कक्षाएं होती हैं और इन कक्षाओं के अंदर ग्रह चक्कर लगाते हैं और ये ग्रह जो है वो भी चक्रण और कक्षीय गति करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो अपने को जो दोनों में समानता जो दिखने को मिल रही है वो ये है कि यहाँ नाभिक है तो यहाँ सूर्य है, इसके भी चारों ओर दीर्घवृत्तीय कक्षाएं हैं तो यहाँ भी चारों ओर दीर्घवृत्तीय कक्षाएं हैं। यहाँ पर जो है वो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं तो यहाँ ग्रह चक्कर लगा रहे हैं। ये भी चक्रण और कक्षीय गति करते हैं तो ये भी चक्रण और कक्षीय गति करते हैं। आप सबको पता भी होगा कि चक्रण गति का मतलब क्या है और कक्षीय गति का मतलब क्या है। चक्रण का मतलब है अपने ही धुरे के ऊपर, अपने ही धुरे के ऊपर घूमना, जबकि कक्षीय गति जो है उसका मतलब है पूरी कक्षा के चक्कर लगाना। तो आप सबको पता ही होगा शायद कि पूरी कक्षा के जब चक्कर लगाते हैं तो ऋतुएं बनती है उसमें, और अपनी ही धुरी के ऊपर जब घूमता है तो उसमें दिन और रात बनते हैं। तो ठीक इसी प्रकार से यहाँ आपके जो है वो इलेक्ट्रॉन भी चक्रण और कक्षीय गति करते रहते हैं। यहाँ दिन रात और ऋतुएं तो चेंज नहीं होती, लेकिन इनके मूवमेंट करने से जो है वो पदार्थ के इलेक्ट्रॉन जो है वो आवेशित हो जाते हैं और उनको अपन जो है वो काम में ले सकते हैं किसी भी प्रकार से, किसी भी फॉर्म में। आगे फिर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर परमाणु की संरचना में कि परमाणु जो है, परमाणु की जब संरचना पूरी कंप्लीट पढ़ी जाती है तो हमें ज्ञात होता है कि परमाणु के भी टुकड़े किए जा सकते हैं और परमाणु जो है वो मोस्टली इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इन तीनों से मिलकर के बना हुआ है। यानी कि परमाणु जो है वो एक मूल कण नहीं है, वो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जैसे मूल कणों से मिलकर के बना हुआ है। तो ये हम परमाणु संरचना में और डिटेल से पढ़ते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम इलेक्ट्रॉन के बारे में पढ़ रहे हैं। दोस्तों ये कोई बार-बार बताने की चीज नहीं है, आप सबको पता होना चाहिए कि ये तीनों के तीनों जो कण हैं ये प्रकृति के मूल कण हैं, यानी इनको ही अपन क्या मानते हैं। हालांकि इनसे छोटे भी हैं, जैसे न्यूट्रॉन ही है, पॉजिट्रॉन है, लेकिन बात यही है कि अपन यहाँ आईटीआई के जो कोर्स है उसमें जो पढ़ रहे हैं वो अपने लिए मूल कण जो कौन है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन।
यहाँ इलेक्ट्रॉन क्या है, प्रोटॉन क्या है, न्यूट्रॉन क्या है, उनकी क्या खास बात है, वो सब चीज़ें हम पढ़ते हैं। इलेक्ट्रॉन के लिए सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि किसी भी परमाणु में जितने भी इलेक्ट्रॉन होते हैं वो सब रूप से समान होते हैं। ऐसा नहीं होता है कि मान लो कोई पदार्थ था उसके अंदर 20 इलेक्ट्रॉन थे तो 20 में से चार छोटे थे, पाँच बड़े थे, दस जो थे और भी ज़्यादा बड़े थे, ऐसा नहीं होता है। ज़ाहिर सी बात है जितने इलेक्ट्रॉन होंगे वो सब रूप से समान होंगे, सबकी जो है वो कार्य प्रकृति समान होगी, कार्य करने की जो शैली है वो भी सबकी समान रहेगी। हाँ, वो अलग बात है कि कुछ जो है वो स्थिर रह सकते हैं और कुछ जो है वो गति कर सकते हैं, तो वो अलग अलग कक्षाओं के हिसाब से हैं। तो पहली बात तो हमने सीखी कि जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे वो क्या होंगे, सब रूप से समान होंगे। दूसरी बात यह है कि नाभिक जो है उसके चारों ओर जो दीर्घवर्ती कक्षाएँ हैं उन दीर्घवर्ती कक्षाओं के अंदर ये चक्रण और कक्षीय गति करते रहते हैं। ये जो दीर्घवर्ती कक्षाएँ हैं उनमें इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, चक्रण और कक्षीय गति करते रहते हैं। चक्रण का मतलब आपको मैंने बताया अभी, चक्रण का मतलब है लट्टू की तरह अपनी ही दूरी पर घूमना। जैसे मान लो ये कोई घूम रहा है तो ये अपनी ही दूरी पर घूमता रहेगा, तो अपनी ही दूरी पर घूमना जो है वो क्या कहलाता है, चक्रण कहलाता है। और ऐसे ही कक्षीय की बात करूं मैं तो कक्षीय गति के अंदर क्या होता है, पूरी कक्षा का राउंड लगाना। तो आप सबको पता होना चाहिए कि ये कैसे करेंगे, ये मतलब कि चक्रण और कक्षीय गति दोनों साथ होती है, दोनों साथ होती है। यानी कि ये यहाँ पर पेन को ये माने कि आप लट्टू है और ये लट्टू क्या करेगा, घूमता रहेगा और घूमते घूमते ये पूरी कक्षा का चक्कर कंप्लीट करेगा। तो इस प्रकार से ये चक्रण और कक्षीय गति, कक्षीय गति दोनों एक साथ करते हैं। आप सबको ये भी पता हो कि इलेक्ट्रॉन जो है उनके ऊपर ऋणावेश होता है। इलेक्ट्रॉन जो होते हैं उनके ऊपर क्या होता है, ऋणावेश होता है। कितना होता है, 1.602 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन गुलाम। एक इलेक्ट्रॉन जो है उसके आवेश कितना होगा, 1.602 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन गुलाम। तो ये आपको पता हो कि ये ऋणावेशी होते हैं और इसके ऊपर ये आवेश होता है। इसके अलावा इसके भार की बात करें हम तो भार जो है इसका वो 9.02 गुणा दस की घात माइनस अट्ठाईस ग्राम होता है।
यानी कि इलेक्ट्रॉन जो होगा, उस इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो भार होगा, वो ये माना जाता है और ये न के बराबर होता है। यानी कि आप यहाँ पर देखिए, आप ये माइनस अट्ठाईस है घात में, तो ज़ाहिर सी बात है ये न के बराबर है, इसलिए कहा भी जाता है कि इलेक्ट्रॉन जो होता है उसके भार नगण्य होता है, न के बराबर होता है। आगे फिर हम बात कर रहे हैं इसी में प्रोटॉन की बात हम करते हैं, तो प्रोटॉन में क्या होगा, ये नाभिक है, नाभिक के चारों ओर दीर्घवर्ती कक्षाएँ हैं, जिनमें हम पढ़ ही चुके हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है वो चक्रण और कक्षीय गति करते रहते हैं। लेकिन नाभिक में कौन होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। आप सबको ये भी पता हो कि अंतरा आणविक बल, अंतरा आणविक बल, अंतराणविक बल से जो है वो बंधे होते हैं। कौन? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। दोस्तों कोई चीज बंधी हुई होगी तो आपको पता ही होगा कि वो गति नहीं कर सकती, तो ऐसे में आपका जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है वो किसी प्रकार की कोई गति नहीं करते हैं, ना कोई कक्षीय करते हैं और ना ही कोई चक्रण करते हैं, यानी गति नहीं करते हैं। यहाँ पर और एक बात सीखें आप कि जितने भी प्रोटॉन होंगे वो भी सब रूप से क्या होंगे, समान होंगे। जितने भी प्रोटॉन होंगे वो सब रूप से क्या होंगे, समान होंगे। और इसका जो भार है वो one point six seven three into ten की पावर माइनस टू फोर ग्राम होता है, यानी ये इसका क्या होगा, भार होगा। आगे फिर हम बात करते हैं इसकी कि प्रोटॉन जो होते हैं वो हमेशा ही नाभिक में अवस्थित रहते हैं, हमेशा नाभिक में ही अवस्थित होते हैं, ये विशेष अपने को ध्यान रखना है। और किसके साथ में रहते हैं ये, न्यूट्रॉन के साथ में रहते हैं। और दोनों के दोनों गति क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि अंतराणविक बल से क्या होते हैं, ये बंधे हुए होते हैं। आगे फिर हम बात कर रहे हैं न्यूट्रॉन के, इसके आवेश की भी बात कर लेते हैं अपन, इसके ऊपर आवेश कितना होता है, तो वही one point six zero two into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम होता है। लेकिन आप सबको पता हो कि ये धनात्मक होते हैं, यानी कि जो इसके अंदर जो आपके प्रोटॉन होते हैं वो प्रोटॉन क्या होंगे, धनात्मक आवेश वाले होंगे, और उनके ऊपर भी आंकिक रूप से वही आवेश होगा जो कि इलेक्ट्रॉन का था, यानी कि one point six zero two into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम, यानी आंकिक रूप से समान है। वहाँ इलेक्ट्रॉन के अंदर ये ऋणावेशी था और यहाँ पर क्या होगा, ये धनावेशी होगा।
आगे फिर बात करते हैं हम न्यूट्रॉन की। तो दोस्तों न्यूट्रॉन के बारे में हमारे को क्या ध्यान करना है? न्यूट्रॉन की पहली बात तो ये कि ये भी नाभिक में ही पाया जाता है, तो किसी प्रकार की कोई गति नहीं करता है ये भी। दूसरी बात, इसके बाहर की बात करें अपन तो 1.65 point six five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। तो आप सबको पता होना चाहिए कि ये दोनों के दोनों जो है वो लगभग भार में बराबर है। तो इसलिए कहा भी जाता है कि प्रोटॉन का भार और न्यूट्रॉन का भार, दोनों का भार लगभग क्या होता है, बराबर होता है। आगे यहाँ पर इसके आवेश की बात करें तो ये उदासीन होता है। ये क्या होता है, उदासीन होता है, यानी इसके ऊपर किसी प्रकार का कोई आवेश नहीं होता है। आगे फिर बात कर रहे हैं अपन नाभिक की। तो दोस्तों देखो नाभिक में क्या है, नाभिक वैसे आप सब जान ही चुके हैं कि परमाणु का जो केंद्रीय सघन भाग है वो नाभिक है। केंद्रीय सघन भाग क्या है, नाभिक, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन अंतराण्विक बल से बंधे होते हैं, जिसके चारों ओर दीर्घवृत्तीय कक्षाएँ होती हैं, जिनमें इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो चक्रण और कक्षीय गति करते रहते हैं। तो नाभिक के लिए अपन यही सीखते हैं यहाँ पर कि नाभिक जो है वो केंद्र में रहने वाली चीज है। केंद्रीय सघन भाग को आप क्या कह रहे हैं, नाभिक कह रहे हैं। और आपको ये भी पता हो कि नाभिक के अंदर ही प्रोटॉन और न्यूट्रॉन भी होते हैं। आगे फिर हम बात करते हैं इसी में ही, यहां पर मैं एक सारणी बना देता हूं पहले, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए यह सारणी बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं लिखता हूं आवेश, सबसे पहले मैं लिखता हूं आवेश, उसके बाद में अपन यहाँ लिखते हैं इसका भार, फिर यहाँ पर लिख देते हैं इसके खोजकर्ता।
तो आप सबको पता होना चाहिए कि यहाँ ट्रिक से मतलब क्या है कि एक ट्रिक है अपने पास में याद रखने के लिए, वो ईंट पर नाच। तो ई से यहाँ पर क्या है अपना इलेक्ट्रॉन है, ट से यहाँ थॉमस है, प से यहाँ पर प्रोटॉन है, और प्रोटॉन कौन है यहाँ पर? रदरफोर्ड। इसके अलावा गोल्डस्टीन को भी अपन कई बार पढ़ते हैं। और च जो है ये न, नाच से मतलब न से यहाँ न्यूट्रॉन है, और च से मतलब है यहाँ चैडविक। तो दोस्तों यहाँ पर अपने को खोजकर्ताओं का तो पता लग ही गया है कि सबसे पहले अपन बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन की। तो इलेक्ट्रॉन का तो कौन हुआ? थॉमस। और यहाँ प्रोटॉन का कौन हुआ? रदरफोर्ड या गोल्डस्टीन। और यहाँ पर बात करूं मैं तो यहाँ कौन आ जाएगा? चैडविक। इसके अलावा दोस्तों अपन बात करते हैं आवेश की, तो 1.602 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम अपन ने पढ़ा ही था, और ये कैसा है? ऋणावेशी। इसके अलावा भार की बात करें तो 9.02 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी एट ग्राम, ये इसका भार हो गया दोस्तों। ऐसे ही बात करूं यहाँ पर मैं तो ये धनावेशी होगा, लेकिन आवेश 1.602 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम। और यहाँ भार की बात कर रहे हैं तो one six three into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। ऐसे ही अपन बात करें तो यहाँ पर भार आ जाएगा one point six seven five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम। और यहाँ पर जो है उदासीन, यानी कि किसी प्रकार का कोई भार नहीं है। दोस्तों यहाँ पर मैं ये और कहना चाहूंगा कि नाभिक जो है, नाभिक जो है उस नाभिक के खोजकर्ता कौन है? तो नाभिक के खोजकर्ता भी रदरफोर्ड है। आप सबको पता होगा रदरफोर्ड का स्वर्ण पत्र पर प्रयोग। तो रदरफोर्ड जो है वो नाभिक के क्या है, खोज करता है। तो आप इन सबको याद रखेंगे। और ये इसकी एक ट्रिक है। यहाँ पर अपने को जो बात दी गई है, बात याद करने के लिए जो दी गई है उसको भी थोड़ा सा देखें आप। नोट में लिखा है कि एक आवेश एक आवेश कुलाम छह पॉइंट दो नौ, छह पॉइंट दो नौ गुणा दस की घात अठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी कि एक कुलाम आवेश के अंदर। तो एक कुलाम आवेश जो होता है वो एक एम्पियर के लिए तो कह रहा है, क्योंकि एक एम्पियर एक सेकंड के लिए एक कुलाम होता है। और एक एम्पियर विद्युत धारा के लिए अपन पढ़ते हैं कि छह पॉइंट अट्ठाईस या छह पॉइंट उनतीस गुणा दस की घात अठारह इलेक्ट्रॉन एक सेकंड समय में प्रवाहित हो जाए तो वहां विद्युत धारा का मान कितना होता है, एक एम्पियर। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर एक एम्पियर एक सेकंड के लिए होगी तो छह पॉइंट उनतीस गुणा दस की घात अठारह इलेक्ट्रॉन ही होंगे। तो यहाँ पर ये जो बात लिखी हुई है उसको ध्यान से याद रखें कि एक आवेश कुलाम में छह पॉइंट, ये यहाँ पर छह पॉइंट दो नौ गुणा दस की घात अठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं। आगे फिर यहाँ पर बताया गया कि एक प्रोटॉन की संहिति एक इलेक्ट्रॉन की संहिति की अपेक्षा अठारह गुना तक अधिक होती है। यहाँ इसका मतलब ये है, कई बार ये अठारह जो है वो 1840 भी लिखा हुआ जाता है, कई बार जो है ये 1845 भी लिखा हुआ आता है किताबों में। पढ़ा होगा आपने कि इलेक्ट्रॉन का भार जो है वो 1845 गुना कम होता है प्रोटॉन से, ऐसा पढ़ते हैं अपन। तो ये वही बात है दोस्तों, इनको याद रखना है अपने को। आगे बात करते हैं हम समन्यूट्रॉनिक, समस्थानिक और समभारिक, आइसोटोन, आइसोटोप। तो पहले अपन आइसोटोन के बारे में पढ़ते हैं। समन्यूट्रॉनिक क्या होता है, जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या, जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या संख्या समान होती हो वे समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। आपको पता भी होगा समन्यूट्रॉनिक के अपन चाहें तो उदाहरण भी ले सकते हैं, बाकी अपने को इतना आने वाला भी नहीं है। उदाहरणों के अंदर हम जो है वो कार्बन बारह ले सकते हैं। आगे देखो समस्थानिक का मतलब क्या है यहाँ पर। समस्थानिक जो होते हैं उसमें क्या होता है, जिनमें परमाणु क्रमांक समान हो वह परमाणु द्रव्यमान अलग अलग हो, तो वे क्या कहलाते हैं, समस्थानिक। ऐसे यहाँ पर मैं समभारिक की बात करते हूं, जिनमें परमाणु द्रव्यमान समान हो व परमाणु क्रमांक अलग अलग हो। दोस्तों ये सब चीजें जो है अपने को थोड़ी याद होनी चाहिए, क्योंकि आप जो है वो पदार्थ की संरचनाओं को सीख रहे हो, क्योंकि आपको जो है वो प्रारंभ कैसे हुआ विद्युत को ये सीखना है। आगे यहाँ पर बताया गया अपने को कि किसी परमाणु में हमेशा सामान्य अवस्था में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन बराबर होते हैं, जबकि न्यूट्रॉनों की संख्या जो है वो कम भी हो सकती है, बराबर भी हो सकती है और अधिक भी हो सकती है। जैसे अपन उदाहरण से सीख सकते हैं, मान लो आपके पास में इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है, तो आप हमेशा ध्यान रख लेना, हमेशा ही इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन तो क्या होंगे, बराबर ही होंगे। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन तो क्या होंगे, बराबर। ये 10 है तो ये भी 10 ही होगा, लेकिन यहाँ न्यूट्रॉन की संख्या हो सकता है 10 भी हो जाए, हो सकता है 9 भी हो जाए, हो सकता है 11 भी हो जाए, 12 भी हो जाए, यानी ज़्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है और बराबर भी हो सकती है। तो यही बात अपने को यहाँ पर नोट में बताई गई है। आगे फिर हम बात करते हैं कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉनों की संख्या के अंतर से ही जो है अपने को धनावेश और ऋणावेश मिलते हैं। ये हम आयनीकरण में सीखते हैं कि यदि इलेक्ट्रॉनों की संख्या में यदि कमी आ जाती है तो वो धनावेशी होते हैं और यदि अधिकता होती है तो वो ऋणावेशी होते हैं। ऐसा अपन आयनीकरण जब पढ़ेंगे इसी लेसन में, उसमें पढ़ेंगे। फिलहाल आगे चलते हैं। आगे अपने को यहाँ परमाणु क्रमांक के बारे में और परमाणु भार के बारे में बताया गया है। दोस्तों एक तो आपको ये पता हो कि परमाणु क्रमांक जो है उसी को ही परमाणु संख्या भी कहा जाता है, परमाणु संख्या भी कहा जाता है। और ऐसे ही यहाँ पर परमाणु भार जो है उसको द्रव्यमान संख्या भी कहा जाता है। अब जो सीखने की बात है वो ये है कि परमाणु क्रमांक क्या होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन अथवा प्रोटॉन दोनों में से किसी एक की संख्या, किसी एक की संख्या परमाणु क्रमांक कहलाती है, परमाणु क्रमांक कहलाती है। क्योंकि दोस्तों आप सबको पता है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या तो हमेशा बराबर ही आनी है, तो चाहे तो आप इलेक्ट्रॉन की संख्या ले और चाहो तो आप प्रोटॉन की संख्या ले, दोनों में से किसी एक की संख्या लेनी है अपने को, वही क्या हो जाएगा आपका परमाणु क्रमांक हो जाएगा। आगे फिर हम बात करते हैं परमाणु भार की। तो परमाणु भार की परिभाषा में जो है वो पढ़ते हैं अपन। देखो भार की बात हो रही है यहाँ पर, तो जो नाभिक में अवस्थित होते हैं वो कौन होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो दोनों का योग जो होता है ना वही क्या कहलाएगा? परमाणु भार। तो यहाँ परिभाषा के रूप में लिखूं मैं तो प्रोटॉन व न्यूट्रॉन दोनों का योग, दोनों का योग ही परमाणु भार कहलाता है, परमाणु भार कहलाता है। तो यहाँ परमाणु क्रमांक में और परमाणु भार में किसी को कोई दिक्कत? एक चीज यहाँ पर और सीखें आप, मान लो यहाँ पर इस प्रकार से आपको बताया गया है कोई परमाणु क्रमांक के बारे में। अब इसमें क्या है कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या और प्रोटॉनों की संख्या दोनों ही मान लो उनतीस उनतीस ही है, जबकि न्यूट्रॉनों की संख्या जो है इसमें वो है पैंतीस। तो यहाँ पर अपने को क्या सीखने को मिल रहा है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों का योग। तो प्रोटॉन कितना है यहाँ पर? उनतीस, और न्यूट्रॉन कितना है यहाँ? पैंतीस। तो यानी कितना हो गया ये? चौसठ। तो चौसठ जो है वो क्या हुआ? परमाणु भार। जबकि बात करूं मैं यहाँ पर परमाणु क्रमांक की, तो परमाणु क्रमांक में क्या करना होता है? दोनों में से किसी एक की संख्या लेनी होती है। तो कोई सी की भी ले लो, कितना आ गई? उनतीस। तो उनतीस क्या हुआ? परमाणु क्रमांक। तो वैसे आपको पता होना चाहिए कि तांबा जो है उसका परमाणु क्रमांक कितना था? उनतीस था। और परमाणु भार की बात करें अपन तो परमाणु भार कितना हो गया? चौसठ। कोई दिक्कत किसी को? आगे फिर हम बढ़ते हैं। परमाणु में इलेक्ट्रॉनों के वितरण की शर्तें, यानी आपने परमाणु की संरचना तो पढ़ ली, लेकिन इन इलेक्ट्रॉनों का वितरण तो करके देखें हम। तो इलेक्ट्रॉनों का वितरण हम करते हैं। सबसे पहली शर्त, सबसे पहली शर्त, सामान्य अवस्था में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या क्या होती है? बराबर होती है।
इसलिए इसलिए पदार्थ उदासीन होता है। कैसे, क्या कहना चाहता है ये बात को समझे भाई। कॉपर जो होता है वो आप सबको पता है कि चालक है, लेकिन चालक है इसका मतलब ये थोड़ी है कि इसको सप्लाई में लगाए ही नहीं अपने को करंट दे दे वो। ऐसा इसलिए नहीं होता क्योंकि सप्लाई में देने पर तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या में एक अंतर पैदा हो जाता है और अंतर पैदा होने से वो आवेशित हो जाता है। लेकिन जब सामान्य अवस्था की बात की जा रही है तो सामान्य अवस्था में जितने इलेक्ट्रॉन है उतने प्रोटॉन है। और आप सबको पता ही है कि आंकिक रूप से जो आवेश है वो one point six zero two into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम दोनों के ऊपर ही है। एक का ऋणावेशी है, एक का धनावेशी है, दोनों आपस में कैंसिल हो जाएँगे। तो ऐसे में क्या होगा, पदार्थ उदासीन होगा और उदासीन होने से क्या होगा, हमारे को किसी प्रकार से कोई करंट नहीं लगने वाला। आगे फिर हम बात करते हैं दूसरे पॉइंट की। दूसरे पॉइंट में हमारे को सिखाया गया कि इन कक्षाओं को जो है, कक्षाओं को K L M N O P Q अक्षरों से व्यक्त करते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको जो है वो एक बात और समझनी है, कई बार कक्षाओं शब्द आ जाता है, कई बार कक्ष आ जाता है, कई बार क्लास आ जाता है, कई बार ऑर्बिट्स आ जाता है, कई बार जो है वो सेल आ जाता है। तो आपको इन सारे शब्दों का ज्ञान होना चाहिए। कैसे आएगा, जैसे ऑर्बिट्स है तो लिखेगा वो के ऑर्बिट्स, या सेल लिखना है तो आगे डैश लगा करके लिख देगा वो कि एम सेल में। तो इस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं आपसे। तो आप सबको पता हो कि कक्षाओं, कक्ष, क्लास, ऑर्बिट, सेल सब एक ही बात है। और इन कक्षाओं को अपन जो है वो कैसे अंकित करेंगे, नाम इनका के एल से स्टार्ट करेंगे तो K L M N O P Q अक्षरों से इनको व्यक्त करेंगे। अगली फिर हम बात करते हैं तीसरा पॉइंट जो हमारे को बताया जाता है वितरण की शर्तों में, वो ये बताया गया कि प्रथम चार कक्षाओं में कक्षाओं में टू एन स्क्वायर नियम से इलेक्ट्रॉन्स का वितरण किया जाए, वितरण होगा प्रथम चार कक्षाओं में। तो प्रथम चार कक्षाएँ कौन सी हो गई? के, एल, एम और एन। यहाँ पर दोस्तों एन जो है ना वो कक्षा की संख्या है, कक्षा की संख्या है। तो यहाँ पहली कक्षा की बात करूँगा तो दो और एक का स्क्वायर कितना आया? दो। ऐसे ही यहाँ पर बात करूं मैं दो, दो का स्क्वायर चार और चार को गुणा किया दो से तो आठ। ऐसे ही बात कर रहा हूं मैं यहाँ तो तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर किया तो नौ, नौ को दो से गुणा किया तो अठारह। ऐसे ही चार का स्क्वायर सोलह और दो से गुणा करने पर कितना आ गया? बत्तीस। तो दोस्तों आप सबको पता हो यहाँ पर कि प्रथम चार कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों का जो वितरण करते हैं वो के, एल, एम, एन इस प्रकार से करेंगे। अगली फिर हम शर्त की बात करते हैं। अगली जो शर्त है हमारी वो है आठ इलेक्ट्रॉन पूर्ण होने के बाद, होने के बाद नई कक्षा का निर्माण किया जा सकता है। इसके अलावा पांचवी जो शर्त है वो क्या है? पांचवी शर्त को देखें। पांचवी शर्त में बताया गया परमाणु की अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन से अधिक व उससे पहले वाली कक्षा में 18 इलेक्ट्रॉन से अधिक इलेक्ट्रॉन नहीं रखे जावे। इस प्रकार से दोस्तों हम पांच जो है इसकी मुख्य रूप से वो परमाणु में इलेक्ट्रॉनों के वितरण की हम शर्तें पढ़ते हैं। अब इन शर्तों के अनुसार जो है हम इलेक्ट्रॉनों का एक बार वितरण करते हैं।
मान लो आपके पास में साठ इलेक्ट्रॉन भरने हैं, तो साठ इलेक्ट्रॉन भरने हैं तो ज़ाहिर सी बात है प्रथम चार कक्षाओं में तो आपने पढ़ रखा है कि दो आठ अठारह बत्तीस इस प्रकार से भरेंगे, लेकिन आप ध्यान दें दो आठ अठारह बत्तीस का योग जो है वो साठ हो गया है, लेकिन यहाँ पर आपने जो पांचवा नियम जो पढ़ा था वो नहीं लग रहा। देखो आप पांचवें नियम में क्या कहा गया कि अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन से अधिक नहीं होने चाहिए और उससे पहले वाली कक्षा में अठारह इलेक्ट्रॉन से अधिक नहीं होने चाहिए। तो यहाँ आप देख सकते हो बत्तीस इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं अंतिम कक्षा में, तो बत्तीस इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, इसका मतलब गलत हो रहा है। तो फिर क्या करें, और उससे पहले वाली कक्षा में तो अठारह सही है। तो फिर दोस्तों इसमें ऐसे करेंगे कि एन कक्षा में तो अपन क्या करेंगे, अठारह इलेक्ट्रॉन भरेंगे। अब जो बत्तीस हैं उस बत्तीस में से अठारह अपने पास में चले गए हैं, तो अब बच गए आपके पास में चौदह, चौदह बचे हैं। उसके बाद में आपने पढ़ा था कि आठ इलेक्ट्रॉन पूर्ण होने के बाद में नई कक्षा का निर्माण किया जा सकता है। तो के एल एम एन ओ और पी, तो इस प्रकार से आप ओ कक्षा जो है उसमें आठ इलेक्ट्रॉन भरेंगे, तो इसमें से फिर आठ चले गए हैं, तो अब कितने बच गए आपके पास में, छः। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप, छः इलेक्ट्रॉन भर देंगे। तो इस प्रकार से अपना जो है वो इलेक्ट्रॉनों का वितरण भी हो गया और सारी शर्तें भी लागू हो गई। आप देख सकते हो अभी कि के में दो है, एल में आठ है, एम में अठारह है, फिर एन में अठारह है, ओ में आठ है और पी में छः है। इसका मतलब आपने इन शर्तों के हिसाब से क्या कर दिया, इलेक्ट्रॉनों का वितरण कर दिया है। अब ऐसे में बात करूं, मान लो आगे, मान लो मेरे को जो है वो 72 भरनी हो, तो 72 भरनी हो तो जाहिर सी बात है इस प्रकार से वही कक्षाएं बनेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं के एल एम एन ओ पी इस प्रकार से कक्षाएं थी। तो प्रथम चार में तो आपको पता ही है दो आठ अठारह और बत्तीस, तो आपने अभी टोटल लगाया था यानी कि साठ तो हो गए हैं आपके बेहतर में से। अब बच कितने रहे हैं आपके पास में, अब आपके पास में बारह इलेक्ट्रॉन और बच रहे हैं। आपने पढ़ा है कि आठ इलेक्ट्रॉन पूर्ण करने के बाद में नई कक्षा का निर्माण किया जा सकता है, तो आठ इसमें से और चले गए, तो अब कितने पास बच गए अपने पास में, चार इलेक्ट्रॉन बच गए। यानी इस प्रकार से मैं अंतिम कक्षा में क्या करूंगा, चार इलेक्ट्रॉन भर दूंगा। तो यहाँ पर सारे नियम भी लग रहे हैं, इलेक्ट्रॉनों का वितरण भी हो चुका है। तो इस प्रकार से दोस्तों अपन इलेक्ट्रॉनों का वितरण कर देंगे। अब बात आती है कि इलेक्ट्रॉनों का वितरण अपन ने किया क्यों।
इलेक्ट्रॉनों का वितरण जो है वो अपन ने किया क्यों? तो इलेक्ट्रॉनों का वितरण करने का रीजन क्या था? इलेक्ट्रॉनों के वितरण करने से हमें पता लगता है कि चालक कौन है, अचालक कौन है, अर्धचालक कौन है और आंशिक रूप से चालक कौन है। कैसे, इस चीज को समझे एक बार। आप सबको पता हो कि चालक जो होते हैं, अचालक जो होते हैं, अर्धचालक जो होते हैं और आंशिक रूप से चालक, जिनके रेजिस्टेंस बनाते हैं, आंशिक रूप से चालक, इनका कैसे पता लग जाता है? परमाणु कैसे पता लगता है? ध्यान से देखें, जिनकी अंतिम कक्षा में एक, दो और तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं वे चालक होते हैं। जिनकी अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं वो अचालक होते हैं। जिनकी अंतिम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं वे अर्धचालक होते हैं। जिनकी अंतिम कक्षा में पाँच, छह और सात इलेक्ट्रॉन होते हैं वे आंशिक रूप से चालक होते हैं। तो यहाँ मतलब क्या, क्या है, ये कैसे पता लग रहा है अपने को? दोस्तों जैसे मान लो मेरे को कॉपर का पता लगाना है, तांबे का पता लगाना है, तो आपको पता होना चाहिए कि तांबे का परमाणु क्रमांक कितना था, उनतीस। तो उनतीस था, तो इसको मैं जैसे ही परमाणु के हिसाब से भरूंगा तो के एल एम एन इस प्रकार से मैंने भरा, तो दो, आठ, अठारह और एक, टोटल कितना आ गया इनका, उनतीस। मतलब अंतिम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन आया, एक, और अंतिम कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन आ जाता है तो वो क्या हुआ, चालक। ऐसे ही दोस्तों मैं अर्धचालकों की बात करूं, जैसे कार्बन की बात करूं मैं, तो कार्बन पता है आपको, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, यानी कि छठे नंबर पे हैं। तो कार्बन की बात कर रहा हूं मैं यहाँ, छह इसका परमाणु क्रमांक है, तो मैं भरूंगा कैसे, दो के कक्षा में तो, और एल कक्षा में क्या भरूंगा, चार, हो गया टोटल छह। मतलब अंतिम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन आए, चार। तो दोस्तों यहाँ चार इलेक्ट्रॉन आ गए हैं, इसका मतलब ये क्या हो गया है, अर्धचालक। और आप सब जानते हैं कि जिनकी अंतिम कक्षा में, जिनकी अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं, जिनकी अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं, वो पूर्णतः क्या हो गया, क्योंकि आप सबको पता है कि परमाणु जो होते हैं वो अपनी अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों को पूरा करना चाहते हैं। जब आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट आ गए तो ऐसे में वो ना तो इलेक्ट्रॉनों को जाएंगे ना ही वो ग्रहण करेगा, तो इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान नहीं होगा, तो इलेक्ट्रॉनों का आदान प्रदान नहीं होगा तो विद्युत धारा का प्रवाह भी नहीं होगा। तो ऐसे में क्या कह सकते हैं अपन कि ये क्या हो गए, अचालक। और ऐसे ही पाँच, छः और सात जो है जिनमें अंतिम कक्षा में आ जाए, मतलब कि वो रेजिस्टेंस बनाने योग्य हैं, उनमें आंशिक रूप से करंट का प्रवाह हो सकता है, यानी वो कंडक्टर तो होते हैं लेकिन अच्छे कंडक्टर नहीं होते हैं। आगे फिर हम बात करते हैं, यहाँ पर यही सब चीजें बताई गई है कि कॉपर, एल्यूमिनियम, स्टील ये सब क्या है, कंडक्टर है। और यहाँ पर क्या है, इंसुलेटर यानी अचालकों के बारे में बताया गया है। तो यहाँ प्लास्टिक, रबड़, ग्लास और ये क्लॉथ, ये वुड सब क्या है, अचालक है। और ऐसे ही यहाँ पर आगे बात करते हैं अपन, लेकिन ये बात जरूर ध्यान रखना दोस्तों आप कि अंतिम कक्षा में एक, दो और तीन इलेक्ट्रॉन आ गए वो चालक है, और अचालक जिनकी अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन हो। और यहाँ सेमीकंडक्टर यानी अर्धचालकों की बात कर रहा हूं मैं, अर्धचालक, तो अर्धचालक जो है उनकी अंतिम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, चार। और यहाँ पर मैं लाइन खींच करके बता देता हूं आपको कि आंशिक रूप से, आंशिक रूप से जो चालक हैं उनकी अंतिम कक्षा में पाँच, छह और सात इलेक्ट्रॉन होंगे, और इनका मोस्टली जो यूज करते हैं वो रेजिस्टेंस बनाने के लिए करते हैं, ये अच्छे कंडक्टर नहीं होते हैं। आगे फिर हम बात करते हैं दोस्तों संयोजी इलेक्ट्रॉनों की। आप सबको पता हो कि संयोजी इलेक्ट्रॉन वास्तव में क्या होते हैं। संयोजी इलेक्ट्रॉनों से मतलब है कि आपने इलेक्ट्रॉनों का जब वितरण किया तो अंतिम कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन बचेंगे वो सब क्या होंगे, संयोजी इलेक्ट्रॉन। तो मैं यहाँ लिख सकता हूं कि अंतिम कक्षा में अंतिम कक्षा में जो शेष बचते हैं वे इलेक्ट्रॉन संयोजी इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। संयोजी इलेक्ट्रॉनों को अपन दो प्रकार से बांटते हैं मुख्यतः, एक तो बाउंड यानी कि बंद इलेक्ट्रॉन और दूसरा है फ्री इलेक्ट्रॉन यानी कि मुक्त इलेक्ट्रॉन। दोस्तों बंद इलेक्ट्रॉन जो गति नहीं कर सकते या आ जा नहीं सकते, जबकि मुक्त इलेक्ट्रॉनों की बात करें हम तो मुक्त इलेक्ट्रॉनों की कुछ खास बातें हैं। एक तो दोस्तों आप सबको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन का भार जो है वो न के बराबर होता है। दूसरी बात, ये थोड़े से बल से, थोड़े से बल से ही विस्थापित हो जाता है।
मतलब कि एक दो वोल्टेज होगा या एक वोल्टेज से भी कम होगा, उस वोल्टेज के ऊपर भी ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, दूसरे परमाणु की कक्षा में चला जाएगा। तो एक तो बाहर में क्या होते हैं ये, बिल्कुल न के बराबर बाहर वाले हैं। दूसरी बात, थोड़े से बल से ही क्या हो जाते हैं, ये विस्थापित हो जाते हैं। तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं उन्हीं के कारण तो क्या होती है, विद्युत धारा का प्रवाह हो पाता है। इसीलिए सारी चीजें अपन पढ़ रहे थे ये सब। तो दोस्तों यहाँ पर अपन ने पढ़ा कि संयोजी इलेक्ट्रॉन्स जो है, संयोजी इलेक्ट्रॉन जो है वो अंतिम कक्षा में जो शेष बचते हैं वो इलेक्ट्रॉन होते हैं, और ये दो प्रकार के होते हैं, बंद प्रकार के और फ्री प्रकार के, यानी कि मुक्त इलेक्ट्रॉन्स और बाउंड इलेक्ट्रॉन्स। तो जो एक कक्षा से दूसरी कक्षा में नहीं विस्थापित होते हैं वो क्या हो गए आपके, बाउंड हो गए, और जो विस्थापित हो जाते हैं वो कौन से हो गए आपके, मुक्त इलेक्ट्रॉन हो गए। आगे फिर हम बात करते हैं आयन और आयनीकरण की। आयन और आयनीकरण की हम बात करते हैं। तो यहाँ पर परिभाषा ये होगी कि आवेश युक्त, आवेश युक्त परमाणुओं के समूह को आयन कहते हैं। दोस्तों यहाँ आयन, मूलक, अवयव एक ही बात है। आवेश युक्त परमाणुओं के समूह को, आवेश युक्त कब होगा? जब इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों बराबर नहीं होंगे उस समय क्या होगा, ये आवेशित होगा। यदि बराबर हैं दोनों तो सीधी सी बात है, जब दोनों बराबर हैं तो उस समय तो उदासीन होगा, क्योंकि जितना इलेक्ट्रॉन है उतने प्रोटॉन है और उनका आवेश भी क्या है, बराबर है। तो आवेश युक्त कब होगा? हमेशा जब इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या में क्या हो, अस्थिरता हो, यानी कमी वृद्धि हो। और हमेशा आप सबको पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन की संख्या में ही जो है वो कमी वृद्धि कराई जाती है, प्रोटॉन की संख्या में थोड़ी कराते हैं। तो इलेक्ट्रॉन की संख्या में यदि यहाँ पर आयन दो प्रकार के पढ़ते हैं अपन, एक तो ऋणायन और एक पढ़ते हैं धनायन। तो यहाँ पर बताया गया अपने को कि मान लो जैसे दोनों दस दस ही है तब तो उदासीन है, लेकिन यहाँ बात करूं मैं इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ये प्रोटॉनों की संख्या। अब इलेक्ट्रॉनों की संख्या में मैंने कमी कर दी, यानी कि नौ, और इधर प्रोटॉन की संख्या मैंने कर दी दस, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या में क्या हुई, कमी। तो इलेक्ट्रॉन की संख्या में जब कमी होती है तो वो क्या कहलाते हैं, धनायन। और ऐसे ही यदि मान लो ये ग्यारह हो जाते तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या में क्या है? अधिकता। तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या में अधिकता है, इसका मतलब ये क्या हो गए? ऋणायन। क्योंकि अधिकता होती है ना किसी के पास में, तब वो किसी को ऋण देता है, मतलब कि वो ऋणायन हो गया। और ऐसे ही यहाँ पर धनायन की बात करें, धन कब, धन जो है धनायन, यानी यार दस से कितने हो गए आपके पास में? नौ हो गए, इसका मतलब धन की खुद को क्या है आपको जरूरत है, तो इसका मतलब ये क्या हो गया? धनायन। ये एक याद रखने के लिए है, बाकी तो सीधा सा अपने को पता लग ही रहा है कि निर्धारित संख्या से इलेक्ट्रॉनों की संख्या में कमी हो गई तो धनायन है, और वृद्धि हो गई तो ऋणायन है। तो ये आपके आयन के क्या थे? प्रकार थे। आगे फिर हम पढ़ते हैं, जिसके लिए अपन ने ये सारी मेहनत करी, ये सारा जो चैप्टर पढ़ा, क्योंकि आपने चैप्टर का नाम क्या पढ़ा था? प्रारंभिक विद्युत। तो प्रारंभिक विद्युत जो है उसको सीखने के लिए अपन ने ये पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ा। इस चैप्टर में अपन ने सबसे पहले पढ़ा कि एक पदार्थ था जिसका कोई भार था और जिसने स्थान घेरा, फिर उसके छोटे-छोटे आपने टुकड़े कर दिए, एक टुकड़ा जो है उसका अणु कहलाया, फिर आपने उसके भी टुकड़े कर दिए तो वो क्या कहलाया? फिर परमाणु कहलाया। ये अणु है और ये परमाणु है। तो आपने पढ़ा कि पदार्थ के छोटे-छोटे, लेकिन इसमें क्या है, इसके भौतिक गुण भी थे और रासायनिक गुण भी थे। जबकि परमाणु में आपने पढ़ा कि केवल जो है वो रासायनिक गुण है, केवल रासायनिक गुण है इसमें। फिर आपने बात करी इसी के अंदर कि परमाणु जो है वो भी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर के बना हुआ है। फिर आपने इस परमाणु की संरचना पढ़ी। तो ये सब चीजें अपन ने क्यों पढ़ी है, वो सब चीजें अपने को यहाँ पर जाननी है, तो ध्यान दें। विद्युत धारा अपने को पढ़नी है। विद्युत धारा में ध्यान से देखिए, मान लो ये आपके पास में कोई कॉपर का तार है, तांबे का तार है, तांबा है। दोस्तों आप इतना जान ही चुके हैं कि तांबा जो है वो क्या है, चालक है। तो चालक पदार्थ जो है उसके अपन टुकड़े करके देखें तो इसका मतलब वो क्या होंगे, पदार्थ जो है, पदार्थ जो था वो अणु में बटेगा। फिर अणु के भी यदि अपन टुकड़े करने की सोचें तो जाहिर सी बात है वो क्या होगा, परमाणु होगा। फिर परमाणु की भी बात करें तो उसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तीनों होंगे। फिर आपने इलेक्ट्रॉनों में भी पढ़े मुक्त इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल दोस्तों मुक्त इलेक्ट्रॉन।
क्योंकि मुक्त इलेक्ट्रॉनों से ही विद्युत धारा का प्रवाह होता है। अब देखो क्या होगा, आप किसी ईएमएफ से, आप किसी ईएमएफ से इसे जोड़ेंगे। ईएमएफ का मतलब इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है, इलेक्ट्रॉनों को धक्का लगाने वाला बल है। तो यहाँ पर जो आपके मुक्त इलेक्ट्रॉन थे, इन मुक्त इलेक्ट्रॉनों के धक्का कौन लगाएगा? ये ईएमएफ। कब? जब मान लो इसका सर्किट पूरा होगा, जब इसका इधर सर्किट पूरा था तो इसकी कौन धक्का लगाएगा? इन इलेक्ट्रॉनों के ये ईएमएफ धक्का लगाएगा। तो ईएमएफ धक्का लगाता है तो आपको पता होना चाहिए इसमें बहुत सारे परमाणु हैं। तो बहुत सारे परमाणु हैं तो वो प्रत्येक परमाणु जो है अपनी अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन पूर्ण करने की कोशिश में है। तो ऐसे में जैसे ही आप इलेक्ट्रॉनों के धक्का लगाओगे तो अंतिम कक्षा के अंदर क्या आएगा? वो इलेक्ट्रॉन आएगा और फिर उससे आगे, फिर उससे आगे, फिर उससे आगे इस प्रकार से प्रवाहित होता रहेगा। मतलब इलेक्ट्रॉन एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवाहित हो गया। दोस्तों इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह ही विद्युत धारा है। यहाँ विद्युत धारा की परिभाषा में मैं ये लिखूंगा कि इलेक्ट्रॉन्स का प्रवाह होना ही विद्युत धारा है। दोस्तों आप सबने पढ़ा भी है कि इलेक्ट्रॉन्स फ्लो इलेक्ट्रिसिटी, यानी इलेक्ट्रॉनों का फ्लाई जो है, फ्लो जो होगा वही क्या है, विद्युत धारा है। तो यहाँ पर अपने को पूरी की पूरी अपन ने मान लो ये चीजें नहीं सीखी होती कि कैसे पदार्थ होता है, कैसे उसके अणु परमाणु तत्व यौगिक मिश्रण होते हैं, कैसे उसके अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, कैसे उसके अंदर संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं, और फिर कैसे जो है आप इसकी संरचना को समझ पाते। तो इसीलिए अपन ने ये सारी चीजें सीखी और यहाँ पर देखा अपन ने कि ईएमएफ ने जैसे ही मुक्त इलेक्ट्रॉनों को धक्का दिया तो वो एक जगह से दूसरी जगह क्या हो गया, प्रवाहित हो गया। और एक जगह से दूसरी जगह इस प्रकार से प्रवाहित होना ही इलेक्ट्रॉनों का इस प्रकार का प्रवाह जो है वो क्या कहलाता है, विद्युत धारा। दोस्तों विद्युत धारा जो है उसको आई से प्रदर्शित करते हैं, विद्युत धारा को आई से प्रदर्शित करते हैं, सबको पता होना चाहिए। और इसका जो मात्रक है, देखो पहली बात तो ये कि मात्रक, इकाई, यूनिट, ये सब एक ही बात होती है। जिस प्रकार से अपन ने पहले पढ़ा था कि प्रतीक, चिन्ह, सिंबल, और संकेत, ये सब एक ही बात होती है। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर मात्रक, इकाई और यूनिट भी क्या है, एक ही बात होती है। बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं वो इन्हीं में कंफ्यूज है अभी तक। आगे फिर हम बात कर रहे हैं इसमें कि विद्युत धारा जो है उसका आई जो है वो क्या हुआ, प्रतीक। विद्युत धारा जो है उसका प्रतीक, संकेत, चिन्ह, सिंबल क्या है, आई। लेकिन जब मैं बात करूं कि विद्युत धारा का मात्रक क्या है, इकाई क्या है, यूनिट क्या है, तो आप सबको पता होना चाहिए एम्पियर। और इस एम्पियर का फिर प्रतीक क्या है, तो वो है फिर ए। तो यहाँ तक आपको सबको पता होना चाहिए। इसके आगे फिर हम जो है अगली क्लास में पढ़ने वाले हैं।